All right, so hey what's up guys, it's me Sameer Upadhyay and you are watching Sam Inside You. So guys आ गया हूं मैं आप लोग के लिए new और एक्साइटिंग वीडियो को लेकर। और गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एयरटेल का एक बहुत ही फास्ट APN setting बताने वाला हूं। और गाइस ये APN setting का INTERNET स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट है और ये आप लोग जैसे ही अपने सिम पर करते हैं तो आप लोग का INTERNET स्पीड रॉकेट से भी तेज चलने वाला है। सो गाइस आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और आप लोग वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। और गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जरा इस वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा वीडियोस को बनाने का। और गाइस अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी के भी सब्सक्राइब कर लें, साथ में कर लें बेल आइकन को ऑन अगर आपको फ्यूचर में और भी ज़्यादा टैक्स रिलेटेड वीडियोस या फिर APN setting से रिलेटेड वीडियोस चाहिए। सो गाइस चलिए अपने चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और इस एयरटेल के फास्ट APN setting के बारे में आप लोग को बता देते हैं। सो गाइस अब चलिए इस एयरटेल के new APN setting के बारे में आप लोग को बता देते हैं। गाइस ये APN setting बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और इस APN setting को करने के बाद आप लोग का एयरटेल का INTERNET स्पीड 200% बढ़ने वाला है, ये मेरी गारंटी है, बहुत ज़्यादा फास्ट होने वाला है। सो गाइस APN setting को करने के लिए सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। गाइस मोबाइल की सेटिंग को आप लोग ओपन करने के बाद आप लोग को जाना है dual SIM and mobile network में। इसके जाने के बाद आप लोग को अपना एयरटेल 4G का सिम गाइस आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। गाइस मैं आप लोग को अपने जियो के सिम पर करके दिखाने वाला हूं क्योंकि मेरे पास अभी एयरटेल का सिम नहीं है, बट जैसे मैं करूंगा सेम टू सेम आप लोग को अपने फोन पे करना है। आप लोग की जो INTERNET स्पीड मिलने वाली है वो रॉकेट से भी तेज मिलने वाली है। तो चले जाना है एक्सेस पॉइंट नेम में, और एक्सेस पॉइंट नेम में जाने के बाद सबसे पहले गाइस जो भी आपने पहले APN बनाया है उसको रीसेट कर लीजिए। तो मैं कर लेता हूँ यहाँ से रीसेट, तो ये हो जाएगा गाइज रीसेट, क्योंकि रीसेट हो जाएगा तो आप लोग का जो APN जो अभी मैं जो बनाऊंगा वो और भी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस के आइकन पे कर देना है क्लिक। हो सकता है कि आप लोग के फ़ोन में ऐड APN या फिर new APN का भी ऑप्शन आता हो। तो गाइज आ चुका है हमारा फॉर्म, और फॉर्म में मैं जो जो भरूंगा आप लोग को ध्यान से देखना है और सेम टू सेम वैसा ही भरना है, कोई भी स्मॉल लेटर कोई भी कैपिटल लेटर आपको मिस नहीं करना है। वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा। तो नेम पर क्लिक करिए और नेम पर आपको यहाँ लिखना है Airtel V ninety four live. Guys एकदम आप लोग ध्यान से देखिएगा, एयरटेल का ए कैपिटल रहेगा, फिर वी कैपिटल रहेगा 94 डिजिट, फिर स्पेस, फिर लाइव जो है वो पूरा कैपिटल में रहेगा। एकदम ध्यान से आप लोग देखिएगा। इसको कर देना है सेव। इसके बाद गाइस जब आप लोग को जाना है APN में, और APN में आपको क्या डालना है मैं यहाँ बता देता हूँ, Airtel G P R S dot com, Airtel G P R S dot com यहाँ पे आपको कर देना है सेव। इसमें भी आप लोग को कोई भी स्पेस नहीं है, आपको पूरा स्मॉल लेटर में रहेगा, एकदम ध्यान से आप लोग को देख लेना है। फिर आप गाइस जब आप लोग को क्या करना है, यहाँ से जाइए आप लोग प्रॉक्सी को भी नॉट सेट, पोर्ट को भी नॉट सेट, यूजर नेम में चले जाइए और यूजर नेम में आपको यहाँ लिखना है लाइव डॉट स्पीड। एकदम सेम टू सेम यही डालना है, लाइव का एल कैपिटल, फिर डॉट, फिर स्पीड जो है वो पूरा स्मॉल लेटर, ठीक है। एकदम ध्यान से देखते रहिए, कोई भी स्पेस नहीं है, सेव कर देना है। इसके बाद गाइस आप लोग को पासवर्ड को भी नॉट सेट, सर्वर में चले जाइए और सर्वर में आपको यहाँ लिखना है W W W dot Airtel live dot com. एकदम गाइज अब आप लोग को सेम टू सेम यही डालना है, डब्ल्यू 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 पूरा स्मॉल लेटर, फिर डॉट, फिर एयरटेल का ए कैपिटल, फिर लाइव का एल कैपिटल, फिर डॉट, फिर कॉम, कोई भी स्पेस नहीं है। इतना आपको कर लेना है सेव। फिर जाना है एमएमएससी को भी not set, MMS proxy को भी not set guys, MMS port को भी not set, और आप लोग को एमसीसी और एमएनसी को एकदम भी छेड़छाड़ नहीं करना है। ये आप लोग के एरिया के कोडिंग के हिसाब से होता है। अगर आप लोग इसको छेड़छाड़ करेंगे तो आप लोग का INTERNET स्पीड नहीं बढ़ेगा। इसके बाद गाइस जब आप लोग को यहाँ जाना है ऑथेंटिकेशन टाइप में, और यहाँ पे आप लोग को पैप और चैप का जो ऑप्शन दिख रहा है इसी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइस जब आप लोग को APN टाइप को भी नॉट सेट रखना है, नॉट सेट या फिर डिफॉल्ट जो होगा छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पे APN प्रोटोकॉल में चले जाइए और यहाँ पे आप लोग को लिखना है I P V four slash I P V six जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद गाइस जब आप लोग जाइए APN रोमिंग प्रोटोकॉल में, और यहाँ पे भी आप लोग को सेम चीज़ जो लिखा है लास्ट में I P V four slash I P V six, इसको भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। और गाइस हो चुका है हमारा फुल सेटअप, बस जो बचता है मोस्ट इंपॉर्टेंट बियरर। तो बियरर में आपको क्या क्या टिक करना है मैं बताऊंगा, ध्यान से लगाइएगा और एकदम देख के लगाइएगा सेम टू सेम। तो यहाँ पे बियरर में सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे अनस्पेसिफाइड को अनटिक कर लीजिए, यानी कि हटा लीजिए। और टिक में आपको क्या क्या करना है, L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G E, G P R S और वन एक्स आर टी टी। इतना आप लोग को बियरर सेलेक्ट कर लेना है। गाइस अगर आप लोग के फ़ोन में इतना बियरर सेलेक्ट ना करे तो एल टी पे ही छोड़ दीजिएगा, लेकिन अगर करता है तो आप लोग को इतना करना जरूरी है, क्योंकि इस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है INTERNET स्पीड को बढ़ाने के लिए। तो गाइस इतना करने के बाद आप लोग को कर देना है इसको सेव। गाइस सेव करने के बाद सेम टू सेम आप लोग को जैसे ही आप अपने एयरटेल की सिम को इसको करेंगे तो आप लोग का जो INTERNET स्पीड है वो रॉकेट से भी तेज मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा फास्ट होने वाला है। सो गाइस उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। गाइस अभी के अभी जाके आप लोग इस एयरटेल के APN setting को तुरंत ट्राई करिए और आप लोग बता दीजिए कि कितना INTERNET स्पीड आप लोग को मिल गया। सो गाइस उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया गाइस आप लोग को तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा वीडियोस को बनाने का होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लें, तो हमारा जो मेहनत है वो सफल हो पाएगा। और गाइस आप लोग को तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी कोई भी APN setting की वीडियो की, जो भी मैं डालूंगा अपने चैनल पे, और कोई भी मोबाइल ट्रिक की वीडियो। सो गाइस मिलते हैं सुपर इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with Sam inside you.